Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं स्वेटर का बहुत ही बढ़िया और सुंदर डिज़ाइन लेके आई हूँ। ये बड़े छोटे सभी के स्वेटर में डाला जाता है। ये बहुत ही बढ़िया डिज़ाइन है और ये बनाना भी आसान है। सबसे पहले पहले कुंडे को उतार लिया, आगे के तीन कुंडे उल्टे बना लिए, आगे एक कुंडा सीधा बना लिया, आगे तीन कुंडे उल्टे बना लिए, आगे एक कुंडा सीधा बना लिया, आगे तीन कुंडे उल्टे बना लिए, आगे एक कुंडा सीधा बना लिया। सीधा कुंडा बनाने के लिए धागे को बैक साइड को करना होता है, फिर फ्रंट साइड को कर लेना है इसको। आगे तीन कुंडे उल्टे बना लिए, लास्ट कुंडा बना लिया। ये बहुत ही आसान डिजाइन है। अब उल्टी सिलाई चली है। सेकंड रो में जो हमने सीधी तरफ को उल्टे कुंडे लगाए थे, अब उनको सीधा लगाना है, यानी उल्टी तरफ को ये सीधे सीधे ही आएंगे और सीधी तरफ को ये उल्टे ही आएंगे। और जो सीधा कुंडा लगाया था सीधी तरफ को, इसको उल्टी तरफ को उल्टा ही बनाना है। जो सीधी तरफ को हमने उल्टे तीन कुंडे लगाए थे, उनको उल्टी तरफ को सीधा बनाना है। ऐसे ही हम छः सिलाई लगाएंगे।
सिलाई पड़ गई है। जो पहली सिलाई से हमने तीन कुंडे उल्टे बनाए थे, एक सीधा बनाया था, तीन उल्टे, एक सीधा बनाया था, इसको छह सिलाइयों में ऐसे ही बनाना है इसको। और जो उल्टे कुंडे थे उनको उल्टा उल्टा ही बनाना है। इनको उल्टी तरफ से सीधा बनाना है और जो सीधा कुंडा है उसको उल्टा बनाना है। अब डिजाइन शुरू है। छह सिलाई के बाद, बॉर्डर के बाद छह सिलाई लगानी पड़ती है, फिर जाके डिजाइन पड़ेगा। सबसे पहले पहले कुंडे को उतार लिया और आगे के तीन कुंडे उल्टे बना दिए। अब जो सीधा कुंडा है इसमें डिजाइन पड़ेगा। धागे को बैक साइड में कर दिया। अब अब इसमें डिजाइन पड़ेगा। इसको सबसे पहले पहला कुंडे से नीचे वाला कुंडा, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। छः छः में कुंडे में जाके धागा निकालना है। ऐसे इसको ढीला रखना है। छः में भी निकाल दिया। अब इसके ऊपर पांचवें में धागा निकालना है। ये याद रहे, ये ढीले ढीले निकलने चाहिए, ज़्यादा भी ढीले नहीं करने, लेकिन जितनी सिलाई है ऊपर तक उतने उसके बराबर रहने चाहिए। पांचवें में निकाल लिया और आगे चौथे में भी निकाल लिया, आगे तीसरे में भी निकाल लिया, फिर दूसरे में निकाल लिया और पहले में भी निकाल लिया इसको। ये हो गए छः कुंडे, छः कुंडों में डालकर छः कुंडे ऊपर को निकाल दिए हैं। अब साथ में इस कुंडे को भी बना लेना है।
अब सबसे लास्ट वाला कुंडा इसको उठाकर, ये मेरा डबल धागा है, इसका ध्यान रखना है आपने, ये कहीं दो ना गिन लेना इसको, ये एक ही है। सब कुंडों के ऊपर से निकाल दिया इसको भी। अब जो आगे वाला है इसको भी ऐसे करके सब कुंडों के ऊपर से निकाल लिया है। अब आगे वाला सभी कुंडों को बारी बारी से निकाल लेना है इनके, ऐसे करके सभी कुंडों के ऊपर से निकाल लेना है। ऐसे। ऐसे निकलेंगे। और आगे के तीन कुंडे उल्टे बना लिए। अब ये निकल गया डिजाइन। आगे भी ऐसे ही बनाना है। छह कुंडे गिन के, ऊपर वाला कुंडा ना गिन के नीचे वाला एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः, क्योंकि छः सिलाई हमने लगाई थी नीचे तक, तो इसमें छः कुंडे बन गए। एक, दो, तीन, इनमें बारी बारी से निकालने कुंडे। सबसे नीचे जाके छवें कुंडे में निकालना है, फिर पांचवें में, फिर चौथे में। तीसरे में निकाल लिया। अब दूसरे में भी निकाल लिया। पहले में भी ये छह कुंडे बन गए हैं। अब जो ऊपर वाला कुंडा है इसको भी बना लिया। अब जो सबसे नीचे वाला कुंडा है उसको उठाकर सब कुंडों के ऊपर से ऐसे घुमा के निकाल लेना इसको। फिर उसके बाद उसके ऊपर वाला पांचवा कुंडा, उसको भी ऐसे बना लेना है, निकाल लेना है। फिर जो चौथा कुंडा था, उसको भी सब कुंडों के ऊपर से निकाल लेना और छोड़ देना है। और जो तीसरा कुंडा था, उसको भी निकाल लेना ऊपर से। जो दूसरा कुंडा था, उसको भी निकाल लेना है। जो पहला कुंडा था, उसको भी निकाल लेना है। और जो सिलाई वाला कुंडा है, उसको रहने देना है। डिज़ाइन देखो, निकलने लगा है अब। अब आगे के तीन कुंडे उल्टे बना लिए। आगे भी ऐसे ही डिज़ाइन पड़ेगा। छेवा कुंडा है, इसमें निकाल लिया कुंडा, पांचवें में निकाल लिया, फिर चौथे कुंडे में निकाल लिया, तीसरे में निकाल लिया। ऐसे बारी बारी सभी कुंडों में ये कुंडे निकालने हैं। छेवें कुंडे को सभी कुंडों के ऊपर से निकाल दिया। पांचवें कुंडे को भी सभी कुंडों के ऊपर से निकाल दिया और छोड़ दिया। सभी कुंडों को बारी बारी से निकाल देना है और लास्ट में जो सिलाई वाला कुंडा है उसको रहने देना है। ऐसे आगे के तीन कुंडे उल्टे बना दिए। इसको सीखने में थोड़ी कठिनाई है, लेकिन ये बहुत ही सुंदर बनता है। अब सिलाई बैक साइड की है। इसमें जैसे कुंडे हम नीचे बनाते आए हैं, उल्टी साइड को सीधे कुंडे वैसे ही बनाने हैं और सीधी तरफ़ को ये उल्टे आएँगे। और ये डिज़ाइन वाला कुंडा है, इसको उल्टा ही बनाना है। ये पूरी सिलाई में ऐसा ही चलेगा। डिजाइन वाला कुंडा उल्टी साइड को उल्टा है, इसको उल्टा बनाना है और जो सीधे कुंडे हैं उल्टी तरफ़ को उनको सीधा ही बनाना है।
अब जो अगला डिज़ाइन पड़ेगा उसमें थोड़ा चेंज होने वाला है। मैं थोड़ा सा बता देती हूँ आपको। जो हमने डिज़ाइन वाला कुंडा बनाया था, अब यहाँ नहीं बनाना है ऊपर को। अब जो तीन कुंडे उल्टे हैं, इनका जो बीच वाला कुंडा है, इसको सीधा बनाना है छः सिलाई तक जाके। जैसे तीन कुंडों में पहला कुंडा उल्टा बना लिया, अब आगे का सीधा कुंडा बनाना है। फिर आगे के तीन कुंडे उल्टे बनाने हैं। एक तो ये इसके तीन जो पहले उल्टे थे उसके साथ वाला, एक जो डिजाइन वाला है इसको भी उल्टा बनाना है अब, और आगे का भी कुंडा उल्टा बना के आगे के तीन जो बीच वाले तीन उल्टे कुंडे थे उनके बीच वाला कुंडा उसको सीधा बनाना है, और आगे के भी तीन कुंडे उल्टे ही बना लिए। अब ये ध्यान रखना है इसका, जो ये तीन उल्टे कुंडे थे, अब इनके ऊपर जो बीच वाला कुंडा है इसको सीधा सीधा रखना है छः छः कुंडे, छः सिलाई तक, छः रो तक। फिर उसके, फिर जब वो छः के बाद जो सातवीं सिलाई आएगी सीधी, उसमें डिजाइन ये पड़ेगा। तो ऐसे ही स्टार्ट करना है, ऊपर से छवें कुंडे में डालना है, पांचवें में, चौथे में, तीसरे दो एक, ऐसे करके। फिर उसके बाद जो तीसरा डिजाइन शुरू होगा ऊपर से, वो फिर से इसी के ऊपर आएगा। जैसे ये तीन कुंडे उल्टे आने हैं ना, इसके बीच में फिर आगे जाके ऐसे करना है, एक दूसरे के ऊपर सीधा सीधा नहीं डालना इसको। अब आप समझ गए होंगे। अगर आपको मेरा डिज़ाइन बनाया हुआ पसंद आ रहा है तो आप लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।